हनुमान जी को भगवान राम का सबसे प्रियभक्त माना जाता है। हनुमान जी भगवान राम से बहुत प्रेम करते थे। जब श्री राम अयोध्या के राजा बने तब हनुमान जी दिन रात उनकी सेवा में लगे रहते। एक दिन की बात है श्री राम जी के दर्बार में ए उन्दिक शक्तिशाली बता रहे थे और नारध मुनी का कहना था कि राम नाम में ज्यादा ताकत है, नारध मुनी की बात कोई सुन ही नहीं रहा था, हनुमान जी इस चर्चा के दौरान चुपचाप बैठे हुए थे, जब सभा खत्म हुई तो नारध मुनी ने हनुमान जी स कहा कि रिशी विश्वामित्र को छोड़ कर वो सब रिशी मुनियों को नमस्कार करें। हनुमान जी ने पूछा रिशी विश्वामित्र को नमस्कार क्यों न करूँ नारद मुनी ने जवाब दिया। वो पहले राजा हुआ करते थे। इसलिए उन्हें रिशियों में मत गिन नारत जी के कहने पर हनुमान जी ने ऐसा ही किया हनुमान जी सब को नमस्कार कर चुके थे और उन्होंने विश्वामित्र को नमस्कार नहीं किया इस बात पर रिशी विश्वामित्र क्रोधित हो गए और उन्होंने राम से कहा कि इस गलती के लिए हनुमान को मौत की सजा दे श्री राम अपने गुरु विश्वामित्र का आदेश नहीं टाल सकते थे, इसलिए उन्होंने हनुमान को मारने का निश्चय कर लिया, हनुमान जी ने नारद मुनी से इस संकट का समाधान पूछा, नारद ने कहा, आप बेफिक्र होकर राम नाम का जाप करना शुरू करें, हनुमान जी ने ऐसा ही किया, वो आराम से बैठ कर राम नाम का जाप करने लगे, श्री राम ने उन पर अपना धनुश बान तान दिया, साधारन तीर हनुमान जी का बाल भी बाका न कर सके, जब हनुमान जी पर श्री राम के तीरों का कोई असर नहीं हुआ, तो उन्होंने ब्रहमांड के सबसे शक्तिशाली शस्त्रब्रह मास्त्र का उप्योग किया, लेकिन राम नाम जबते हुए हनुमान पर ब्रहमास्त्र का भी कोई प्रभाव नहीं पड़ा, बात को बढ़ता देख नारग मुनी ने रिशी विश्वामित्र से हनुमान जी को क्षमा करने को कहा तब जाकर विश्वामित्र ने हनुमान जी को क्षमा किया, अगर आप भी हनुमान जी के भगत है तो कमेंट में जय हनुमान लिखे और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें